बाहु बली स्टार प्रिभास की मल्टि स्टारर फिल्म साहो रिलीज हो चुकी है एक्शन से भर पूर साहो को दुनिया भर से पॉजिटिव रिव्यूज मिल रहे है सुजित के निर्देशन में बनी फिल्म साहो देखने के बाद दर्शक इसे माइंड ब्लोइंग बता रहे है एक्शन्स लवर्स ने फिल्म के एक्शन को नेक्स्ट लेवल का बताया है पॉजिटिव रिव्यूज के बेच प्रभास को लोगों ने राजा तक कह दिया है एक यूजर ने अन्य दर्शकों को फर्जी रिव्यूज पर विश्वास निल करने की सला दी है यूजर ने लिखा नेगेटिव रिव्यूज पर बिलकोई भरुसा ना करे ये आज तक की बनी हुई बेस्ट मूवी है वही एक यूजर ने फिल्म के सभी पॉजिटिव पॉइंट्स गिनते हुए इससे तेलोगों फिल्म इंडिस्ट्री का गौरव बताया है यूजर ने फिल्म के रिव्यूज में इसके अक्शन सीक्वेंस फिल्म को जहाँ पॉजिटिव रिव्यूज मिल रहे है वही कुछ लोग साहो से ज्यादा खुश नहीं नजर आए एक यूजर ने साहो को ओसत रेटिंग देते हुए लिखा इंटवल ट्विस्ट को छोड़ कर बाग की फॉस्ट हाफ निराशा जनक साउथ एक्टर प्रभास का क्रेस पहले सी ही है अब फिल्म देखने के बाद लोगों पर उनका जादू सिर चड़कर बोल रहा है दर्शकु ने फिल्म में प्रभास की एक्टिंग की जम कर तारीफ की है एक यूजर ने लिखा कि फिल्म देखने के बाद में राद भर नहीं सो पाया फुल उन एंटर्टिंग्मेंट की गैरिंटी यूजर ने प्रभास की तारीफ करते हुए लिखा अब दुनिया में प्रभास का राज होगा प्रभास की मर्टि स्टारर फिल्म साहो को यूए ए में क्रिटिक ने चार स्टार दिये और इस एक्शन थ्रिलर मुवी की जम कर तारीफी की हाला के फिल्म को नेगेटिव रिव्यूज का भी सामना करना पड़ा साहो के लिए प्रभास को हर तरफ से शुपकामनाई मिल रही है साथ के सभी बड़े सितारे प्रभास को बेस्ट विशिस दे रहे है बाहुबली सीरीज में प्रभास के को स्टार रहे एक्टर राणा दगूबती ने भी प्रभास को वेस्ट ओफ लग विश करते हुए लिखा है जस्ट फायर ओन ब्रो बता दे की राणा और प्रभास सिर्फ प्रफेशनल फ्रंट पर ही नहीं बलकि परसनल लाइफ में भी अच्छी बांडिंग शेयर करते हैं फिल्म साहू की शिरुवात रॉय फैमिली के ग्रांड इंट्रडक्शन के साथ होती है जो दुनिया का सबसे बड़ा क्राइम सिंडिकेट चलाता है फिल्म के मुख्या का नाम रॉय जो कि जैक इश्राफ है जो अपनी मुंबई विजिट के दौरान मार दिया जाता है इसी दौरान शेहर में कई सारी चोरिया भी होती है कुछी सीम्स के बाद फिल्म में अशुक चक्रवर्ती यानिकी प्रभास की एंट्री होती है जो ये चोरिया रोकना चाता है अशोप को ये जिम्मा दिया गया है कि वो चोर को पकड़े और शहर को साफ करे और ये फिल्म में इंटरवल के बाद का भाग दिखाया गया है प्रभास अपनी एंट्री से ही दर्शकों का दिल जीत लेते हैं हर एक फ्रेम में उनका चाम और स्वैग नज़र आता है फिल्म में चंकी पांडे ने भी शांदार अदाकारी की है और शद्दा कपूर का काम भी काफे सराहनिया है फिल्म का फर्स्ट हाफ थोड़ा सा लंबा है जिसमें कई सारे ट्विस्ट है लेकिन प्रभास अपने करिश में से सारी बाते संभाल लेते हैं साहो का पहला भाग जहां खत्म हुआ वहां से दर्शकों को दूसरे भाग का इंतजार रहेगा